नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सर्मार्ग साबन के महिने में सिव जी पूरे परिवार के साथ सिवाले में रहते हैं और हम भक्तों की फरियाद भी सुनते हैं साबन का महिना जिसका हम पूरे साल इंतजार करते थे आ चुका है और हम भगवान सिब को मनाने में लगेंगे आप भी लगेंगे तो ऐसे में सिब जी की पूजा कैसे करें कैसे उनको प्रसंद करें कौन सा पुस्प सबसे ज़्यादा उन्हें प्री है तमाम बाते आज आपके साथ साजा करेंगे अंतक बने रहें और ये भी जानेंगे कि हरी चूडियों का रहसे क्या है कहां रख दें और कैसे मापारवती का भी आसिरवाद हमें मिलता रहें देखिए अगर हम पुस्प की बात करें तो सिब जी को सबसे ज्यादा जो प्रिय पुस्प है वो है आक का पुस्प तो आप आक का पुस्प जो होता है सिब जी को अगर सब्सक्राइब करें वाहन का सुख मिलता है अपना वाहन की प्राप्ती होती है और अगर आप बेला पुस्ब अर्पित करते हैं तो सुन्दर और गुनवान पत्नी मिलती है समी का पुस्ब अगर मिल जाए तो बड़े बहुत अच्छा नहीं तो उसके पत्ते भी आप चड़ा दीजिएगा क्योंकि समी का पुस्प या पत्ते अरपित करने से जीवन में जो सनी समंदी पिडाये हैं वो भी सांत होता है और कनेर का पुस्प कनेर तो आपको पता होगा पीले रंका होता है भगवान सिब की आराधना करने से अन्नवस्तर की कमी नहीं होती धतूरे का पुस्प धतूरे के पुस्प से अगर आप सिब जी को अरपित करते हैं तो पुत्र संतान की प्राप्ती होती है और आग्याकारी पुत्र होता है और अगर आप सिपजी की पूजन में दुर्वा घास अर्पित करते हैं दुर्वा घास तो आपको पता है लंबी उम्र की प्राप्ती होती है अगर आप लाल गुढ़ल का पुस्पर अर्पित करते हैं तो सत्तुर विरोधी सांथ होते हैं अपरा जिता अर्पित करते हैं तो चारो तरब से आपकी जैजैकार होती है और अगर आप चुकि समी का पुस्पर अर्पित करने से मोश्की प्राप्ति होती है लेकिन दूसी तरब अगर आप गेंदी का पुस्पर अर्पित करें तो सुक्र बहतर होता है और अलसी का पुस् जरूआर पित कीजिएगा इतर अर्पित करने से शुक्र Via बहतर होता है और सुखों की प्राप्ति होती है अगर केसर अर्पित करें तो बैभाई जीवन में सुक बढ़ता है जीवन में भौतिक सुक साधन बढ़ते हैं तो यह तो थी सिब जी को क्या पित करें क्या मिलेगा लेकिन अब एक सिंपल सी जी जब आप सिब जी की पूजा करेंगे तो मापारवती की पूजा करेंगे जब मापारवती की पूजा करेंगे तो उन्हें सिंदूर जरूर लगाईए आप लड़की हैं तो भी आप लगा सक करें छे आठ जो भी आपके पास है जोड़े में और फिर आप सिंदूर भी परसाद करूप में लगाई यह और हरी चूड़ियां भी पहन